तो वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, यहाँ मैंने बना रखा है मुरब्बा। तो ये मुरब्बा मैंने किस पर बना रख, किस प्रकार बना रखा है, इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हुए। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये मुरब्बा बनाने के लिए मैंने यहाँ आंवला ले रखा है। तो ये आंवला हमें बिल्कुल ताज़ा ताज़ा और छोटा वाला आंवला मिला है। तो ये हमारे गाँव का आंवला है, कोई दे गया है, मतलब ख़रीदा नहीं है, पेड़ों पर से तोड़कर एकदम डायरेक्ट ताज़ा ताज़ा आंवला आया हुआ है। तो ही आंवला है। तो इतने सारे आंवला है, तो इसका आधा भाग मैं बनाऊंगी, आधा भाग मैं रख दूंगी। तो यहाँ पे आंवले को मैंने आधा आधा कर लिया है। ये बहुत ही छोटा छोटा, बहुत ही प्यारा सा ये आंवला है। आप लोग देख सकते हैं छोटे छोटे आंवले हैं, इतने सुंदर लग रहे हैं देखने में कि क्या बताया जाए, और बिल्कुल ताज़ा है, पेड़ों पर से उतरा हुआ। तो चलिए चलते हैं, इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, मैंने इसको किस प्रकार बनाया है। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो कृपया करके आप लोग लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरा हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए चलते हैं, यहाँ पे हम हलवा आंवला बनाने की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ हमने दोस्तों ले रखा है ये गमला, इसमें डाल रखा है पानी और इसके ऊपर एक छन्नी जैसा आकार हम रखेंगे, जिस पर हम आंवले आंवला रखेंगे, जिससे वो भाप द्वारा ऑयल हो जाए, भाप के द्वारा मतलब हो जाएगा ऑयल। ज़्यादा उसे उबालना नहीं है, इसको भाप द्वारा ही हम आंवले को पकाएंगे। तो यहाँ हमने गैस जला दिया है और आंवला इसके अंदर रख दिया है और इसे हम एक थाली से ढक देंगे और इसको भाप द्वारा आंवले को पकाएंगे। थोड़ा ये पक जाएगा, थोड़ा सा ये छोड़ देगा, आ, ये मतलब बीच में से फट जाएगा, तो ये आंवला हमारा हो जाएगा। तो यहाँ देखिए दोस्तों, हमारा आंवला रख दिया है मैंने यहाँ ढक करके। अभी कुछ देर में ही ये आंवला मतलब भाप द्वारा पक के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ देख
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये आंवला फटने लग गया है, मतलब ये आंवला हो चुका है। देखिए फटने लग गया है, इसका मतलब ये आंवला हो चुका है। तो इसको हम चलते हैं उतार लेते हैं गैस पर से।
देखिए दोस्तों, ये आंवला पूरी अच्छे तरीके से पक चुका है और फट करके मतलब ये देखिए फट गया है इतने अच्छे तरीके से। तो ये आंवला हो चुका है, इसके आगे प्रोग्रेस। और यहाँ पे दोस्तों मैंने ये देखिए एक तीन पाव के लगभग चीनी ले लिया है और इसमें मैं डालूँगी पानी पाव भर के लगभग, और इसको हम रख देंगे गैस पर, इसको अच्छे से पकने के लिए और इसका चाशनी बनाने के लिए। चलिए गैस पर रख देते हैं।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये चाशनी को पकने के लिए मैंने गैस पे रख दिया है और इसमें दो तीन इलायची हम डालेंगे।
यहाँ पे देखिए दो तीन इलायची मैं डाल दे रही हूँ और इसको हम चाशनी को पकने देंगे अच्छे तरीके से। इसको थोड़ा सा चला देते हैं और अच्छे से पकने देते हैं।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, चीनी पिघल चुका है। अब इसको हम पकने देंगे। एक तार की चाशनी से हल्का सा कम रहेगा उतना हम पकने देंगे ताकि टेस्ट अच्छा है। जब चीनी पक जाता है तो टेस्ट अच्छा आता है, तो हम इसको तब तक पकने देते हैं। दोस्तों थोड़ी बहुत ये देखिए चीनी जो चाशनी थी वो पक गई। अब इसमें हम डालेंगे आंवला। अभी इन आंवलों को हम चाशनी के अंदर डालेंगे। देखिए आंवला बहुत गर्म है, अभी ठंडा नहीं हुआ है। इसमें हम जब ये आंवला डाल देंगे ना तो इसमें ये अच्छे से पक भी जाएगा आंवला, और इसकी चाशनी भी अच्छे से पक जाएगी और आंवला और भी अच्छे से पक जाएगा। और जो ये आंवला हमारे फट गए हैं वो मतलब भाप देने में इसके अंदर सब जो रस इसका अंदर घुस जाएगा, ये पूरे चीनी का जो रस है वो घुस जाएगा पकते पकते, तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बन जाएगा। सारे आंवलों को इसी तरीके से हम डाल लेते हैं पहले। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, सारे आंवले को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको हम बहुत अच्छे से इसको पकने देंगे। जब तक ये चाशनी अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता तब तक इसको हम अच्छे से पकने देंगे। चाशनी इसके अंदर आंवले के अंदर भी घुस जाएगा और ये अच्छे से पक भी जाएंगे। और चाशनी जब गाढ़ा हो जाएगा तब पूरा अच्छे तरीके से आंवला बन जाएगा। इसको हम बहुत अच्छे तरीके से काफ़ी टाइम तक पकने देते हैं। उसके बाद मिलते हैं कम से कम पंद्रह मिनट।
दोस्तों चाशनी के साथ ये आंवला पक रहा है। कम से कम 40 मिनट तो मुझे लग गए थे इसको बनाने में। तो 40 मिनट तक ये इस तरीके से पकता रहा ताकि चाशनी इसके अंदर घुस न जाए। तब तक मैंने इसे बहुत अच्छे से पकाया है और जितना पकाया है उतना ही ये आंवला होता गया है, गलता गया है मतलब। तो यहाँ पे देखिए ये गल रहा है, पक रहा है। दोस्तों ये आंवला का जो मुरब्बा है ये हमारा बन चुका है। तो इसको हम एक डिब्बे में कैरी कर रहे हैं और इसको हम ढक्कन लगाकर इसे बंद करके फ्रिज में रख देंगे ताकि ये पंद्रह बीस दिन चले कम से कम। आंवला बहुत दिनों तक चलता है और बहुत ही फ़ायदेजनक भी होता है। ठंडियों में अक्सर लोग खाते हैं, जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनके और ज़्यादा फ़ायदा करता है, मतलब सभी को फ़ायदा करता है वैसे तो, लेकिन बुज़ुर्ग लोग जो होते हैं ना ठंडियों में अगर खाएं तो ज़्यादा अच्छा है। इससे बहुत सारे बीमारियों से छुट्टी मिलता है, पेट के लिए भी अच्छा होता है, शरीर के लिए भी अच्छा होता है। तो इसलिए आंवला ज़रूर बना खाना चाहिए। वैसे हम लोगों को मिल गया था तो हमने बना लिया है। तो ये देखिए मैंने ये आंवले का मुरब्बा बना के तैयार कर लिया है और इसे देखिए एक डिब्बे में मैंने पैक कर दिया है। और यहाँ पे देखिए मैं आपको एक छोटे से कटोरी में भी दिखा रही हूँ, ये हमारा आंवला बन के रेडी हो गया है। तो इसको हम कैरी करके रखेंगे, लेकिन आ, मेरे घर में थोड़ा सा सबको और डार्क चाहिए था तो इसको मैंने दोबारा से इसको और पकाया है थोड़ी देर।
तो ये थोड़ा डार्क टाइप में बना है, मतलब गाढ़ा सबको थोड़ा चाहिए था। तो इस तरीके से भी मुरब्बा बहुत अच्छा बना था और रस्सेदार बना था, बहुत अच्छा लगा था। लेकिन फिर भी घर के लोग बोले हैं तो थोड़ा सा इसको हमने और पका दिया था कढ़ाई में करके। तो उसके बाद पकने के बाद इस तरीके से कलर आ गया, आप लोग देख सकते हैं। ये आंवले का कलर थोड़ा डार्क जैसा है और इसका जो रस है, चाशनी है, वो भी गाढ़ा हो चुका है। तो इस तरीके से ये हमने थोड़ा और पकाने के बाद इस तरीके से मतलब मुरब्बा ये हुआ है। तो सबको इसी तरीके का पसंद मतलब घर में था तो हमने इसी तरीके से इसको बना दिया दोस्तों। आप लोग बताइएगा आप लोगों का किस तरीके का मुरब्बा पसंद आ रहा है। ये वाला मुरब्बा अच्छा लग रहा है कि इससे पहले जो मैंने डिब्बे में डाला था वो अच्छा लग रहा था। तो वही है जो डिब्बे में था वही मैंने इसको पलट कर कढ़ाई में फिर से पकाया था। पका कर इस तरीके से देखिए हमारा पक के तैयार हो गया और ये बहुत ही डार्क इसका जो चाशनी वो हुआ है और ये भी बहुत डार्क हो गया है पकने के बाद। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ या रेसिपी के साथ। आप लोगों को ये मेरा आंवले का रेसिपी कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अच्छा लगे तो कमेंट करके लाइक शेयर कमेंट भी करिएगा, लाइक शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं तब तक, बाय बाय।